नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विक्रांत और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके ही अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो बहुत सारे लोगों का S S C H S L twenty eighteen का डी स्टार्ट हो गया होगा और बहुत सारे लोगों का भी डी होना बाकी होगा, ठीक है। तो अगर आप सभी का जो भी एक्सपीरियंस होगा, अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अगर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और एक और बात, अगर डीवी से रिलेटेड कोई भी आपके कोई भी समस्या, कोई भी क्यूरीज है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इसे पोस्ट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो कि सी एच एस एल के थ्रू 2017 में भी इसकी वैकेंसीज थी और 2018 में भी इसकी वैकेंसीज हैं। जो मैंने पिछले वीडियो मैंने बनाया था, जिसे मैंने ये बताया था कि टॉप मिनिस्ट्रीज कौन कौन से हैं, उसमें मैंने इस डिपार्टमेंट के बारे में मतलब जिक्र भी किया था। हुआ क्या था कि मैंने ये बात मैंने बोला था कि आप सभी का ये एक ऐसा मिनिस्ट्री, एक ऐसा डिपार्टमेंट एक है जहाँ पर कोई भी क्राइटेरिया फिक्स नहीं है। तो वो जो मैंने बात जो बताया था, आपके कोलकाता में मेरे एक फ्रेंड हैं 2017 बैच से, उनसे मैंने पूछ करके ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो उनको मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, मिस्टर आकाश कुमार को। एंड चलिए इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो अगर आपको इसका प्रमोशन एस्पेक्ट के बारे में जानना है तो आप ये चीज़ जान जाओ, इस बार भी C H S L twenty eighteen में एल ट्वेंटीन या शायद एल इलेवन ऐसा कोई भी हो, होगा। इसका डिपार्टमेंट का नाम है department of posts admin ministry of communication, ठीक है। ये पूरा का पूरा नाम हुआ उसका department of post admin bracket में आपका होगा मिनिस्ट्री ऑफ Communication के अंडर में। मिनिस्ट्री ऑफ Communication के अंडर में सी एच एस एल के द्वारा दो पोस्ट भरी जाती है। एक है आपका पी एस ए का, उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, ये एल डी सी पोस्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इसका प्रमोशनल एस्पेक्ट आपको बताने जा रहा हूँ। जो मेरा एक वो फ्रेंड है, ठीक है, वो टू थाउजेंड ट्वेंटी, ठीक है, टू थाउजेंड ट्वेंटी में आपका जुलाई के मंथ में, जुलाई या अगस्त मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन यही दोनों मंथ में से कोई भी होगा, ठीक है। नवंबर में उसने प्रमोशन का एग्ज़ाम दिया था एंड जनवरी से उसका अट्ठाईस सौ रेट पे का जॉब अट्ठाईस सौ का उसका प्रमोट होकर के हो गया है। तो इसमें प्रमोशन का सीन क्या है ये मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ। इसमें होता क्या है कि डिपार्टमेंट जो कि है हर साल कभी कभी एक साल गैप करके भी ये वैकेंसीज निकालती है और उसमें सबसे पहला प्रमोशन जो कि होता है आपका जे ए का होता है। जे ए का फुल फॉर्म आपका होता है जूनियर अकाउंटेंट, ठीक है। तो जूनियर अकाउंटेंट का ये एग्ज़ाम होता है और इस एग्ज़ाम को पास करना कोई ऐसा कुछ हार्ड चीज़ नहीं है। क्यों, इसके पीछे का मैं रीज़न बता रहा हूँ। वो मेरे फ्रेंड जो हैं आकाश, ठीक है, उन्होंने इस बात को बताया है कि उनके साथ में छः लोग थे, छः में से पाँच लोग जे ए बन गए, ठीक है। छः लोग वहाँ पे सत्रह बैच से ज्वाइन किए थे और इसका कट ऑफ सबसे कम गई थी। पिछले बार सबसे लोवेस्ट कट ऑफ गया था बी आर ओ का, उसके बाद पी एस ए का और उसके बाद आपका गया था इसी डिपार्टमेंट का, ठीक है। और इसका कट ऑफ सबसे कम गया था ठीक, मतलब छः में से बस पाँच, छः में से पाँच लोगों पास किए थे। एक का पास ना होने का रीज़न ये भी चीज़ है कि उन्होंने बताया है कि उन्होंने किताब नहीं खरीदा था। हालांकि होता क्या है कि इन सभी एग्ज़ाम में आपका ओपन बुक होता है, ठीक है, आप बुक से देख करके ही आपको लिखना आपको है। आप पहले से थोड़ा ही कुछ भी पढ़ लिख करके जाते हैं तो आप इस एग्ज़ाम को आसानी से पास कर सकते हैं, ठीक है। तो जे जे ए सबसे पहले आपका एल डी सी से यहाँ पे आप बनेंगे जे ए, कितना का होगा आपका अट्ठाईस सौ ग्रेड पे। जे ए के बाद कोई आपको एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, बस तीन साल आपका कंप्लीट होता है। उसके बाद आप सीनियर अकाउंटेंट आप बन जाएंगे, जो कि होता है बयालीस सौ ग्रेड पे का। बयालीस सौ के बाद आपका कोई भी ऐसा प्रमोशन उन्होंने नहीं बताया है, कुछ खास प्रमोशन नहीं। और यहाँ से शायद आपको रिटायर भी करना पड़ सकता है, ठीक है, लेकिन शायद आपका अड़तालीस सौ ग्रेड पे भी आप जा सकते हैं। उसके लिए एक अलग से एक एग्ज़ाम होता है, थोड़ा सा हार्ड होता है, ठीक है। इसके बारे में मैं अगले वीडियो में ज़रूर मैं बताऊंगा आप सभी के लिए, वो डबल ई ओ का एग्ज़ाम होता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आशा करता हूँ कि आप सभी को ये वीडियो पसंद पड़ा होगा। चलता हूँ मैं, thank you and bye bye.